Everyone, welcome to BeinG Teacher. I hope आप सभी अच्छे होंगे। BIHAR SHIKSHAK BHARTI का रजिस्ट्रेशन जो है वो चल रहा है, लेकिन रजिस्ट्रेशन के साथ साथ में लोग गलतियां भी कर रहे हैं। मैंने अभी तक के जितने भी वीडियो बनाए हैं उन सभी में मैंने सभी को यही समझाया था कि जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे, फॉर्म फिल करने से पहले आपको कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। किसी भी वीडियो में आप कमेंट कर दीजिए, मैं उसका आपको रिप्लाई दूंगा। लेकिन फिर भी बहुत से बच्चे गलतियाँ कर रहे हैं और यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो बहुत से बच्चे नहीं जानते हैं। जो नए बच्चे हैं और जो पुराने बच्चे हैं, दोनों की बात यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। जिन लोगों ने पिछली बार एग्ज़ाम दिया था फ़ेज़ वन में और जो इस बार फ़ेज़ टू हो रहा है, दोनों के लिए न्यूज़ जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सिर्फ फॉर्म करेक्शन की डेट के बारे में बात, फॉर्म करेक्शन को लेकर के बात नहीं करेंगे। यहाँ पे बात करेंगे आपको एक नहीं दो फॉर्म फिल करना होगा, ठीक है। तो दो फॉर्म फिल कब करने होंगे, कैसे करने होंगे, वो इस वीडियो में हम अच्छे से समझेंगे, ओके। लेकिन सबसे पहले ये चीज़ है कि अगर आप फॉर्म गलत भर रहे हैं या आप गलतियाँ कर रहे हैं तो ये बहुत ही बड़ा आप मतलब कह सकते हैं कि आप ब्लंडर कर रहे हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम अगर आप करते हैं तो इसका सोल्यूशन बहुत ही मुश्किल से होगा। हो तो जाएगा, हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, बट बहुत मुश्किल से होगा और आपको हो सकता है थोड़ी बहुत टेंशन भी लेनी पड़े। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं कि आज के इस वीडियो में क्या खास होने वाला है। यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूँ फिर से। यहाँ पे सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको यहाँ पे दस्तावेज सत्यापन की सुगमता है तो पहचान पत्र के रूप में आपको आधार कार्ड अंकित किया जाना अपेक्षित है। मतलब आपको आधार कार्ड अपलोड करना ही पड़ेगा। और आधार कार्ड कैसे अपलोड करना है, दोनों साइड में। अगर आपने, आपके पास अगर एक छोटा सा आधार कार्ड है, जो छोटा वाला आधार कार्ड होता है कार्ड टाइप में, अगर वो है तो आपको दोनों तरफ उसका स्कैन करके आपको अपलोड करना है। और अगर आपके पास में जो बड़ा वाला जो पोस्ट से आता है वो अगर आपके पास में, तो आपको सिर्फ फ्रंट वाला ही अपलोड करना है। यहाँ पे आपको आधार कार्ड अपलोड करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, ठीक है। अब हम बात करते हैं हम कि फॉर्म करेक्शन की। देखिए यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपको ये ऑनलाइन जो आवेदन है, जो दो फॉर्म आपको फिल करने हैं वो कब फिल करने हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहले अभी सिर्फ रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही है और रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आपकी पाँच से चौदह नवंबर तक है और लेट फीस के साथ में सत्रह नवंबर तक है। अगर आप चौदह नवंबर तक फॉर्म नहीं फिल कर पाते हैं तो सत्रह नवंबर तक अपनी लेट फीस के साथ में अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं। अब यहीं पे हम आते हैं कि आपको दूसरा फॉर्म का फिल करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करके रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करके ये नहीं सोचना है कि आपका फॉर्म फिल हो गया है। ये सिर्फ आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा है, जिससे कि ये एक अंदाज़ा लगाया जा सके कि टोटल कितने बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया है और अपने अकॉर्डिंग जो बीपीएससी है वो अपनी कुछ व्यवस्थाएं स्टार्ट कर दे, ओके। फिर आपका जो फॉर्म है वो आपका पच्चीस नवंबर तक, जिसकी डेट आगे एक्सटेंड नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे लिख दिया गया है अविस्तारणीय, ठीक है। देखिए पहले फेज में क्या हुआ था, बच्चों को बहुत सारी सहूलियतें दी गई थी, बहुत सारी उनकी जो मांगें थी वो मानी गई थी, क्योंकि पहली भर्ती थी और जो सरकार थी वो चाहती थी कि बहुत ही आराम से, बहुत ही अच्छे तरीके से ये भर्ती कंप्लीट हो जाए, और हुई भी। करेक्शन का मौका भी दिया गया, बार बार डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए कहा गया, डेट भी एक्सटेंड हुई। लेकिन इस भर्ती में ऐसा बिल्कुल नहीं है, इसमें टाइम कम है। सरकार चाहती है कि इलेक्शन से पहले पहले ये भर्ती कंप्लीट हो जाए, रिजल्ट आ जाए और सभी बच्चों को नियुक्ति पत्र भी मिल जाए। तो ये बहुत ही अच्छा मौका है, लेकिन इस अच्छे मौके में आप गलतियाँ मत करिए। यहाँ पे दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं कि आपको पाँच से चौदह तक रजिस्ट्रेशन करना है, सत्रह तक लेट फीस के साथ में, उसके बाद दस तारीख से लेकर के पच्चीस तारीख तक आपको कंप्लीट फॉर्म फिल करना है। अभी आपका जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है ये सिर्फ रजिस्ट्रेशन हो रहा है, ओके। दस से पच्चीस के बीच में जो है आपको ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि स्टार्ट है दस से पच्चीस के बीच में। तो जिन लोगों का हो चुका है रजिस्ट्रेशन वो दस तारीख से फॉर्म फिल करना अपना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम आते हैं कि अगर आपका फॉर्म गलत हो गया हो तो उसका क्या करना है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे एडिट करने का कोई भी ऑप्शन का प्रावधान नहीं है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो रजिस्ट्रेशन में आप सोच रहे हैं कि एडिट कर लेंगे बाद में, यहाँ पे पेमेंट से पहले भी आपने अगर एक बार सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म कर दिया है तो पेमेंट से पहले भी ना एडिट हो रहा है और ना ही पेमेंट के बाद में तो एडिट होगा ही नहीं, ओके। तो इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि गलतियां ना हो। एक बार, पाँच बार, दस बार, पंद्रह, बीस, जितना बार आपको लगे कि आपको फॉर्म चेक करना है, एक एक पॉइंट, एक एक चीज़ चेक करिए, क्योंकि इस बार करेक्शन की उम्मीद तो आप करिए ही मत, क्योंकि करेक्शन की कोई भी डेट इस बार नहीं दी जाएगी, ओके। एंड नेक्स्ट चीज़ ये है कि अगर आपका फॉर्म भर गया है, देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है नोट में कि अगर आपका फॉर्म भर गया, वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण कर ली हो फिर भी किसी त्रुटि के दृष्टिगत अपना आवेदन कैंसिल करना चाहते हो, वे निबंधन एवं भुगतान की अंतिम तिथि से पूर्व, मतलब, मतलब रजिस्ट्रेशन जो है चौदह से सत्रह तक, वो डेट से पहले अपने एप्लीकेशन को कैंसिल करते हुए, देखिए कैंसिल करने की कोई बटन नहीं आ रही है, ठीक है, वहाँ पे बता रहे हैं कि बटन आ गई, वहाँ पे जाके क्लिक कर देना, कैंसिल हो जाएगा, फिर आप दूसरा रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, इसमें यहाँ पे लिखा है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन गलत हो जा रहा है या फ़ीस सबमिट हो जा रही है या आपका फ़ीस सबमिट नहीं कर रहे हैं फिर भी आप में कोई करेक्शन करना चाहते हैं, तो आप एक काम कर सकते हैं। वो सोल्यूशन ये है कि आप जाकर के दोबारा फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्योंकि जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी, उन्होंने स्ट्रिक्टली रूप से मना किया था कि इस बार करेक्शन की कोई डेट हम नहीं देंगे, और जो बच्चे फॉर्म मान लीजिए गलत उनका हो गया है तो वो जाकर के दोबारा अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, चाहे उन्होंने पेमेंट किया हो चाहे ना किया हो। पेमेंट अगर किया है तो भी आपको पेमेंट आपको वापस नहीं दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, आप जाकर के दूसरा मोबाइल नंबर, दूसरा ईमेल आईडी से अपना फॉर्म भर सकते हैं, ओके। यहाँ पे सबसे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक और है कि आपको यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जो जो भी डिटेल्स अपलोड करनी है, वो सही से डिटेल्स अपलोड करनी है और टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही अपलोड करना है, ओके। तो I think इतनी ही न्यूज़ थी, और अगर आपको कोई पर्सनली डाउट लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिए, फॉर्म को गलत मत भरिए। और फिर भी अगर आप नहीं कर रहे हैं ऐसा तो फिर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप जानिए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप फॉर्म गलत ना भरें, ओके। तो ध्यान रखिए, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। Bye bye.